Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका सिक्स, ठीक है, क्वेश्चन नंबर आपका सिक्स, ठीक। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स जो कि आपका बॉटनी का क्वेश्चन है, ठीक है, इसका बॉटनी का क्वेश्चन है और यहाँ पर हम बात कर रहे हैं Bsc 2nd semester की, ठीक है। तो क्या पूछ रहा है और आपने किसमें क्या लिखना है, ठीक है। जब क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाए, जिम्नोस्पर्म अनावृत बीजियों के आर्थिक महत्व पर विस्तार से वर्णन कीजिए। क्या करना है, जो आपके जिम्नोस्पर्म होता है या अनावृत बीजी होता है उनका क्या करना है, आपको आर्थिक महत्व बताना है, ठीक है। और वो भी कैसा बताना है, विस्तार से बताना, मतलब लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा लिखना है जितना पूछा जाए, ठीक है। तो सबसे पहले बात करेंगे जो आपका जिम्नोस्पर्म होते हैं या अनावृत बीजी होते हैं, ठीक है। जिम्नोस्पर्म या अनावृत बीजी वो क्या होते हैं, कह रहा है कि अनावृत बीजी वे पौधे होते हैं जिनमें बीज ढके हुए नहीं होते हैं, अर्थात बीज नंगे होते हैं। कैसे होते हैं, बीज मतलब आपको बाहर से दिखाई देंगे, उनके ऊपर कोई बीज चोल या बीज आवरण नहीं पाया जाएगा, ठीक है। तो ऐसे बीज, ऐसे पौधे आपके क्या कहलाते हैं, अनावृत बीजी, ठीक है। बीज तो होते हैं बट ढके हुए नहीं होते, मतलब कैसे होंगे, नंगे, उन पे ऊपर क्या नहीं पाया जाता है, बीज चोल या बीज आवरण जो है नहीं पाया जाएगा, ठीक है। बीज चोल उन पे जो है नहीं पाया जाता है। अनावृत बीजी पौधे प्रकृति एवं मानव दोनों के लिए उपयोगी होते हैं, ठीक है। प्रकृति और मानव मनुष्यों के लिए भी उपयोगी होते हैं क्योंकि इनसे हमें कुछ चीज़ें मिलती। कह रहा है ये पौधे अनेक लाभकारी पदार्थ प्रदान, अनेक लाभकारी पदार्थ जो है प्रदान करते हैं। जैसे अब हमें यहाँ से पढ़ना है कि इनका महत्व क्या है, आर्थिक महत्व क्या है। ये तो हुआ था कि आपके जो अनावृत बीजी है वो क्या होता है, ठीक है, यहाँ तक। अब इनके आर्थिक महत्व पढ़ना है, ठीक है। तो कई ये लाभकारी पदार्थ प्रदान करते हैं, जैसे नंबर वन लकड़ी, ठीक है, वुड। कह रहा है लकड़ी मनुष्य के लिए अत्यंत उपयोगी है, ठीक है। लकड़ी मनुष्य के लिए अत्यंत उपयोगी है। बहुत सारी चीज़ें जो है लकड़ी से फर्नीचर वगैरह इससे बनाया जाता है। कह रहा है मनुष्य लकड़ी को जलाने, मकान बनाने, फर्नीचर बनाने, खिलौने, संदूक, माचिस बनाने में उपयोग करता है। तो इस तरह से लकड़ी का बहुत ही ज़्यादा क्या है, उपयोग है। तो क्या बनाया जा सकता है अभी, लकड़ी जलाने के काम आ सकती है, मकान बनाए जा सकते हैं, खिलौने बनाए जा सकते हैं, बंदूकें बनाई जा सकती हैं और माचिस आदि इससे बनाया जा सकता है। कुछ अनावृत बीजी पौधे जिनका उपयोग लकड़ी के रूप में किया जाता है वो कैसे, निम्न प्रकार है। कुछ पौधे ऐसे हैं जिनका उपयोग केवल लकड़ी के रूप में किया जाता है, जो केवल लकड़ी हमें प्रदान करते हैं, ठीक है। वो क्या हो जाएंगे आपके नंबर वन के आपका चीड़, क्या है आपका चीड़ या पाइनस, ठीक है। तो चीड़ कह रहा है चीड़ की लकड़ी अनेक कार्यों में उपयोग, अनेक कार्यों में उपयोग में लाई जाती है, जैसे पाइनस, पाइनस रोक्सबर्गाई, क्या है, पाइनस रोक्सबर्गाई की लकड़ी इमारत, रेलवे स्लीपर, पेटी, माचिस आदि के लिए उपयोगी है। ये क्या है आपका पाइनस पाइनस रोक्स वर्गाई, ये क्या है आपकी एक जाति है, किसकी? चीड़ की, ठीक है, चीड़ यानी कि पाइनस की ये एक तरह की जाति है, पाइनस रोक्स वर्गाई। इसकी लकड़ी किस काम आती है? इसकी लकड़ी आपकी इमारत बनाने के काम आती है, मतलब इमारत में जो खिड़कियां लगती है, विंडो लगती हैं, ठीक है, रेलवे स्लीपर, ठीक है, पेटियां बनाई जाती हैं और माचिस आदि के लिए बहुत उपयोगी होती है। इसकी लकड़ी में रेजिन की खुशबू आती है। किसकी खुशबू आती है? रेजिन की खुशबू आती है। कह रहा है पाइनस बेली चिनान, क्या है? पाइनस बेली चिनाना से क्या मिलता है आपको? कैल नामक लकड़ी प्राप्त होती है। किससे? तो याद रखना आपको पाइनस बेली चिनाना, इससे क्या मिलता है? कैल नाम की लकड़ी जो है आपको मिलती है, ठीक है। तो इस तरह से चीड़ की लक, चीड़ जो है एक पौधा है जिससे प्राप्त लकड़ी जो है उपयोगी होती है। क्या क्या उपयोग है ये सभी लिखा है। दूसरा आपका आ जाता है सिड्रस देवदारा। क्या है? सिड्रस देवदारा। यह ऊंचे पहाड़ों पर पाया जाने वाला जिम्नोस्पर्म है। कहाँ मिलता है ये? उच्च पहाड़ों पर जो है आपको मिलता है। और कह रहा है इसकी लकड़ी बहुत मजबूत होती है, ठीक है, यानी कि कैसी होती है? मजबूत या हार्ड होती है तथा बर्तन, नाव, पेंसिल, फर्नीचर बनाने में काम आती है। तो इसकी लकड़ी से कुछ बर्तन भी जो है बनाए जाते हैं और नाव भी बनाई जाती है, बोट वगैरह, पेंसिल, फर्नीचर आदि जो है इसकी लकड़ी से बनाए जाते हैं। किसकी? सिड्रस देवदारा, ठीक है, जो ऊंचे पहाड़ों पर मिलता है। थर्ड आपका कह रहा है जूनीपेरस। क्या है आपका? जूनीपेरस। तो इसकी लकड़ी पेंसिल बनाने के काम में आती है। जूनीपेरस की लकड़ी पेंसिल बनाने के काम में आती है, ठीक है। एबीज, फोर्थ क्या है आपका? एबीज। तो इसकी लकड़ी रेलवे स्लीपर हो गया, पैकिंग डिब्बे आदि के काम में आती है। किसकी? एबीज की लक, एबीज की लकड़ी जो है वो रेलवे स्लीपर यानी कि रेलवे में जो आपकी सीट्स बनी होती हैं उनको बनाने में काम आती है और जो है इसके पैकिंग के डिब्बे भी बनाए जाते हैं, ठीक है, किसके? एबीज के। फोर्थ फिफ्थ अगर हम बात करें तो है सिकुआ। क्या है आपका? सिकुआ। इसकी लकड़ी कह रहा है यह संसार का एक सबसे लंबा पौधा, याद रहेगा ना, सिकुआ जो है संसार का सबसे लंबा पौधा है। इसकी लकड़ी ताबूत बनाने के काम आती है। किसके काम आती है भी? इसकी लकड़ी के जो है ताबूत बनाए जाते हैं। किसके? सिकुआ की लकड़ी के। और हल्की होती है। लकड़ी कैसी होती है आपकी? हल्की होती है, ठीक है। सिक्स आपका आ जाएगा पाइसिया। क्या है? पाइसिया, ठीक है। तो यह है लकड़ी हल्की होती है। पाइसिया की लकड़ी कैसी होती है आपकी? हल्की होती है और इसमें जो है रेजिन आपका नहीं पाया जाता है। पाइसिया की लड़की लकड़ी हल्की होती है लेकिन इसमें रेजिन नहीं पाया जाता है। खिलौने आदि बनाने के काम में आती है, ठीक है। पाइसिया की लकड़ी किसके काम में आती है? खिलौने आदि बनाने में आती है, ठीक है। रेजिन नहीं पाया जाता और कैसी होती है आपकी? हल्की होती है, इसलिए खिलौने जो है इससे बनाए जाते हैं, ठीक है। सेकंड आपका क्या आ जाता है? रेजिन। क्या आ जाता है आपका? रेजिन्स आ जाता है आपका सेकंड, ठीक है। फर्स्ट क्या था आपका? लकड़ी था, ठीक है, यानी कि लकड़ी किन किन पौधों से हमें मिलती है तो वो हमने जाना था। अब हम बात करेंगे रेजिन, ऐसे कौन से पौधे हैं जिम्नोस्पर्म के जो हमें रेजिन्स प्राप्त कराते हैं, ठीक है, जिनसे हमें रेजिन मिलता है। तो कह रहा है रेजिन जिम्नोस्पर्म से प्राप्त होने वाला एक महत्वपूर्ण पदार्थ है। रेजिन कहाँ से मिलता है? जिम्नोस्पर्म से प्राप्त होने वाला कैसा है? इंपोर्टेंट जो है सबस्टांस या पदार्थ है। यह पाइनस, पाइनस एक्सिल्सा, क्या है? पाइनस एक्सिल्सा, ठीक है। दूसरा कॉमा पाइनस आपका रक्सावर्गाई, क्या है? रक्सवर्गाई। तो ये आपका पाइनस एक्सिल्सा और पाइनस रक्सवर्गाई और आपका क्या है? अगेथिस ऑस्ट्रेलिस और आपका अगेथिस अल्वा से प्राप्त होता है। तो ये कुछ आपके पौधे हैं, यहाँ पर तीन चार के नाम दे रखे हैं। इन सभी से आपको क्या मिलता है? रेजिन मिलता है, ठीक है। किससे? पाइनस एक्सिल्सा और आपका क्या हो जाएगा? पाइनस रॉक्सबर्गाई और आपका अगेथिस ऑस्ट्रेलिस और आपका अगेथिस अल्वा। तो ये सभी रेजिन प्राप्त कराते हैं, ठीक है। हमें कह रहा है अंबर, जो कि एक जीवाश्म रेजिन है। क्या है अंबर आपका? क्या है? एक जीवाश्म रेजिन है। यह करोड़ों वर्ष पहले पाइनस सक्सीनीफेरा से प्राप्त हुआ था। कहाँ से मिला था? पाइनस सक्सीनीफेरा से। अब क्या है? एक जीवाश्म के रूप में जो है पाया जाता है, ठीक है। अंबर इस नामक जिम्नोस्पर्म से निकली रेजिन से बना था, ठीक है। किस नामक? ये जो आपका पौधा है, इसके, इस पौधे से क्या मिला था? इससे जो रेजिन निकली थी उससे आपका बना था अंबर, जो कि अब क्या है? जीवाश्म रेजिन है, ठीक है। कह रहा है अंबर बहुत सख्त एवं गहरे रंग का होता है। सख्त और कैसा होता है आपका? गहरे रंग का होता है, ठीक है। कह रहा है कुछ, कुछ जिम्नोस्पर्म जैसे आपका क्या होगा? पाइनस रोक्स वर्गाई एवं आपका पाइनस बल्सामिया से एक क्या मिलता है आपको? विशेष प्रकार का रेजिन प्राप्त होता है, ठीक है। पाइनस क्या है आपका? रोक्स वर्गाई और पाइनस बल्सामिया, इनसे क्या एक विशेष प्रकार का जो है रेजिन प्राप्त होता है, जिसे क्या कहते हैं? कह रहा है जिसे ओलियो रेजिन कहते हैं। क्या कहते हैं? जिसे ओलियो रेजिन कहते हैं, जो इन दोनों पौधों से मिलता है। और इससे कनाडा बाल्सम बनता है। क्या बनता है? कनाडा बाल्सम जो है आपका बनता है, ठीक है। किससे? ओलियो रेजिन से। इसका उपयोग प्रयोगशालाओं में चिपकाने में किया जाता है। जो आपकी प्रयोगशालाएं होती है, लेबोरेटरीज होती है, उनमें किसी चीज़ को चिपकाने में इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। किसका? ओलियो रेजिन का। अब थर्ड आपका आ जाता है गोंद। अभी क्या था आपका? रेजिन, उससे पहले क्या था? लकड़ी। अब थर्ड पॉइंट क्या है आपका? गोंद वाला, ठीक है। तो कुछ पौधे ऐसे होंगे जो हमें गोंद प्राप्त करते हैं, उनका काम क्या होता है? कह रहा है गोंद साइकस सिरसेनिलिस, क्या है? साइकस सिरसेनिलिस से प्राप्त होता है। जो आपका गोंद है वो कहाँ से मिलता है आपको? साइकस सिरसेनिलिस, जो कि आपका क्या है? एक जिम्नोस्पर्म पौधा है, ठीक है। इससे आपको गोंद प्राप्त होता है, ठीक है।
फोर्थ आपका आ जाता है आवश्यक तेल, ठीक है, एसेंशियल ऑयल्स, ठीक है। कुछ पौधे आपको तेल भी प्रोवाइड कराते हैं। कह रहा है यह सिडरस देवदारा की लकड़ी से प्राप्त होता है। कुछ आवश्यक तेल जैसे आपका क्या होगा, सिडरस देवदारा की लकड़ी से प्राप्त होता है। इस तेल से आपके साबुन हो गया, पेंट हो गया, सेंट हो गया आदि बनाए जाते हैं, ठीक है। क्या बनाया जाता है, साबुन, पेंट, सेंट आदि जो है किसके तेल से बनाए जाते हैं आपके, सिडरस देवदारा की लकड़ी से प्राप्त तेल से प्राप्त तेल से आपका साबुन, पेंट और सेंट जो है आपका बनाया जाता है, ठीक है। फिफ्थ अगर हम बात करें तो फिफ्थ पॉइंट आपका आ जाता है कागज। कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिनकी लकड़ियों से कागज बनाया जाता है। कह रहा है पाइनस ऑस्ट्रेलिस, ठीक है, क्या है आपका पाइनस ऑस्ट्रेलिस और पाइसिया रेपेंस एवं आपका क्या आ जाता है एबीज, एबीज कोनी ओटोर आदि की लकड़ी से कागज बनाया जाता। तो यहाँ पर आपका क्या दे रखा, पाइनस ऑस्ट्रेलिस और पाइसिया रेपेंस और आपका एबीज कोनी ओटोर आदि की लकड़ी से जो है क्या बनाया जाता है, कागज बनाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दो तीन एग्जाम्पल ये याद रखना है, ठीक है। इनकी लकड़ी से क्या बनाया जाता है अभी, कागज का निर्माण किया जाता है। अब हम बात करते हैं सेलुलोज पदार्थ। तो कुछ पदार्थ, कुछ पौधे आपके ऐसे हैं, ठीक है, जिम्नोस्पर्म जिनसे हमें क्या मिलता है, सेलुलोज मिलता है। क्या मिलता है अभी, सेलुलोज, ठीक है। तो इस कौन से पौधे हैं जो सेलुलोज को प्रोवाइड कराते कह रहा है कुछ जिम्नोस्पर्म, जैसे आपका क्या हो गया, पाइसिया हो गया, पाइसिया की लकड़ी से सेलुलोज एसीटेट और सेलुलोज नाइट्रेट बनाया जाता है, ठीक है। तो पाइसिया याद रहेगा भाई, सेलुलोज कहाँ से मिलता है, पाइसिया की लकड़ी से क्या बनाया जाता है, सेलुलोज एसीटेट और सेलुलोज नाइट्रेट, इन दो फॉर्म में जो है सेलुलोज आपको मिलता है कहाँ से, पाइसिया की लकड़ी से, ठीक है, ध्यान रहेगा सेलुलोज वाला। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो कह रहा है टेनिन्स, क्या टेनिन्स, ये आपको कहाँ से मिलता है, तो सभी जिम्नोस्पर्म टेनिन्स बनाते हैं, ये आपको याद रखना है इंपॉर्टेंट। सभी जिम्नोस्पर्म क्या बनाते हैं, टेनिन्स बनाते हैं। लेकिन अभी हमने ऊपर देखा था कि आपका जो लकड़ी था, ठीक है, ये आपका रेजिन था, ये आपका गोंद था, ये आपका कागज़ था, तो इनमें अलग अलग था। लेकिन जो आपका टेनिन्स है वो सभी जिम्नोस्पर्म जो है इसको बनाते हैं। लेकिन मुख्य रूप से क्या है, मुख्य रूप से आपका सूजा कैनाडेंसिस, ठीक है, सूजा कैनाडेंसिस और सूजा हेटेरोफिला, ठीक है, क्या है, सूजा कैनाडेंसिस और सूजा हेटेरोफिला की छाल से प्राप्त किए जाते हैं, ठीक है। तो ये दो आपके क्या है मुख्य रूप से, इनसे हमें ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में जो है टेनिन्स मिलता है। बाकी सभी जो है जिम्नो एंजियोस्पर्म जो है टेनिन्स को, जिम्नोस्पर्म जो है टेनिन्स को देते हैं, ठीक है। तो ये याद रखना है, सूजा कैडा, सूजा कैनाडेनिस, कैनाडेंसिस और सूजा हिटेरोफिला, ये दो विशेष रूप से जो है आपको प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। टैनिन्स कह रहा है इनका उपयोग स्याही बनाने में किया जाता है, ठीक है। किसमें किया जाता है अभी? टैनिन्स का उपयोग स्याही बनाने में इनका उपयोग किया जाता है। ये खाद्य पदार्थ की अगर हम बात करें तो इडेबल, इडेबल प्रोडक्ट की अगर हम बात करें तो ये कहाँ कहाँ से आपको मिलता है, कौन कौन से जिम्नोस्पर्म जो है आपको प्रोवाइड कराते हैं। कह रहा है पाइनस जिगरा, ठीक है, क्या है? पाइनस जिगरारडियाना, क्या है? पाइनस जिगरारडियाना से प्राप्त बीज को चिलगोजा नाम से जानते हैं, ठीक है, जो कि आपका खाया जाता है, ठीक है। पाइनस, पाइनस जिगरारडियाना से प्राप्त बीज, यानी कि इससे जो आपको बीज मिलता है उसको हम किस नाम से जानते हैं? चिलगोजा नाम से जानते हैं, जो खाने के काम में आता है और प्रोटीन तथा फैट का अच्छा स्रोत है, यानी कि इससे प्रोटीन और फैट जो है अधिक मात्रा में मिलता है। तो क्या हो जाएगा भाई, ये खाने के काम में आता है और प्रोटीन फैट का क्या है, एक अच्छा सोर्स है, ठीक है। प्रोटीन और फैट हमें एक अधिक मात्रा में इससे प्राप्त होता है। कह रहा है जेमिया फ्लोरिडिना, क्या है? जेमिया फ्लोरिडिना से स्टार्च मिलता है। किससे? जेमिया फ्लोरिडिना से क्या मिलता है आपको? स्टार्च मिलता है। और साइकस रिवोल्यूटा के तने से सागो प्राप्त होता है। क्या होता है? साइकस रिवोल्यूटा, साइकस रिवोल्यूटा के तने से हमें क्या मिलता है अभी? सागो मिलता है, ठीक है, जिसे साबूदाने के रूप में खाते हैं। सागो साबूदाने के रूप में इसको खाते हैं। इस कारण साइकस को सोगो साग, सैगो पाम भी कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? इस कारण जो है साइकस को सैगो पाम के नाम से भी जानते हैं। क्या मिलता है इससे? साबूदाना, ठीक है। किस रूप में मिलता है साबूदाना आपका? सैगो की फॉर्म में मिलता है, ठीक है। नौ, जो कि आपका क्या है? औषधि। ओ गजब, नौ नंबर आपका क्या है? औषधि है, ठीक है। ये क्या हो रहा? What happened? Okay, seventh earth nine. औषधि की अगर हम बात करें, मेडिसिन की अगर हम बात करें, जो कि आपका पॉइंट नंबर नौ है, ठीक है। तो मेडिसिन या औषधि कह रहा है सिडार तेल त्वचा की बीमारियों एवं घाव भरने में काम आता है, ठीक है। क्या सिडार तेल आपका क्या किस काम में आता है? बीमारी कौन सी? त्वचा की और आपके घाव भरने के काम में आता है। इफेड्रा से इफिड्रिन, क्या इफेड्रा से इफिड्रिन नामक एल्कलाइड, ठीक है, प्राप्त होता है, ठीक है, याद रहेगा ना। इफेड्रा से एफिड्रिन नामक का जो है एल्कलाइड आपको प्राप्त होता है। यह श्वास की बीमारी, सर्दी जुकाम आदि में काम होता आता है, ठीक है। श्वास की बीमारी हो या सर्दी हो या जुकाम हो तो इसमें सभी में क्या होता है आपका जो इफिड्रिन नामक एल्कलाइड होता है ये जो है।
उपयोगी होता है या काम आता है। टिन आपका आ गया सजावट, ठीक है, या ऑर्नामेंटल्स, क्या ऑर्नामेंटल्स या सजावट। तो कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो सजावट के काम में आते हैं, कुछ जिम्नोस्पर्म सजावट के रूप में उपयोग में लाए जाते हैं, ठीक है, सजावट के रूप में उपयोग में लाए जाते हैं। जैसे जूता, क्या आ गया आपका, जूता को मोरपंखी कहते हैं, क्या कहते हैं, जूता, जो कि आपका क्या है, मोरपंखी। साइकस, पाइनस और ऑरिकेरिया, और आपका क्या है, जूनिपेरस, और आपका क्या है, क्यूपरेसस आदि जो है इस तरह के जो आपके पौधे हैं, ठीक है, मोरपंखी हो गया, साइकस, पाइनस, ऑरिकेरिया, जूनिपेरस और आपका क्यूपरेसस। तो इस तरह के जो पौधे हैं वो किस में काम आते हैं, सजावट में, ठीक है। यानी कि इनकी जो टहनियाँ होती हैं या इनके पुष्प जो होते हैं या इनकी पत्तियाँ जो होती हैं वो सभी जो है सजावट के काम में आती हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपका जिम्नोस्पर्म, ठीक है, या अनावृत बीजी पौधों के आर्थिक महत्व को हमने यहाँ पर पढ़ा था, ठीक है। तो इसमें मतलब क्या महत्व है सभी के, हमें किससे क्या मिलता है, ठीक है, वो हमने जाना था, ठीक है। इसमें बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन का नहीं था, तो केवल आपने क्या करना है, पढ़ना है, समझना है, ठीक है, और अपने आंसर को लिख देना है, ठीक है, अपने शब्दों में। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा जिम्नोस्पर्म या अनावृत बीजियों के आर्थिक महत्व, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching and share the video.